हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज हम करने वाले हैं इस वीडियो में homebased project कक्षा 8 का अंग्रेजी विषय का। इससे पहले मैंने अन्य सब्जेक्ट का अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखें। जैसा कि आप सबको पता है कि 1 से 9 अप्रैल के बीच में आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है। टाइम टेबल भी मैंने बता दिया है, आप जाएँ वीडियोज़ पे सर्च करें, ठीक है, टाइम टेबल आपको मिल जाएगा। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इस वीडियो को देखें, समझें, उसके बाद इसको नोट करें, ठीक है बच्चों, क्योंकि समझना भी तो ज़रूरी है, ठीक है, ना कि ओनली कॉपी करना। तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं। और एट ग्रेड ब्रिज कोर्स और अन्य सब्जेक्ट का, यानी आपकी जो बुक्स हैं सिलेबस की, पा-, पाठ्य पुस्तक निगम की, भाषा भारती, इंग्लिश रीडर, उन अन्य सब्जेक्ट का सॉल्यूशन भी अपने चैनल पर है, तो वहाँ से जाकर उनको भी आप जरूर देखें, ठीक है बच्चों। आइए शुरू करते हैं। तो प्रोजेक्ट नंबर 1 में आपको क्या दिया गया है, देखिए बच्चों, कहा गया है complete the word puzzle with the help of clue given. तो ये जो आपको पजल दी गई है, इसको आपको क्लू जो नीचे आपको दिए गए हैं उसकी सहायता से इसको भरना है, ठीक है। तो वो क्लू कौन से हैं मैं आपको बताता हूँ, चलिए। तो बच्चों देखिए, आपको इसके आंसर में इस प्रकार से भरना है कि दूसरे नंबर में देखो, यदि आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो वीडियो की क्वालिटी जो है इंक्रीज कर ले, ठीक है। दूसरे में ऊपर से नीचे आपको भरना है बिगिन। बिगिन मतलब होता है स्टार्ट करना, यानी शुरू करना, ठीक है। फोर्थ की बाएँ से दाएँ भरना है आपको अनएक्स एप्रिशिएटेड, है ना। अनएप्रिशिएट मतलब कि होता है जब हम किसी बात को अप्रिशिएट, बढ़ावा ना दें तो होता है अनएप्रिशिएट, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर, और क्या भरना है देखिए आपको। तो आपका पहला और चौथा तो हो गया, ठीक है, पहला और चौथा तो हो गया। अब देखिए तीसरे में ऊपर से नीचे आपको क्या भरना है, A N G E R, anger. Anger मतलब होता है गुस्सा, ठीक है, क्या होता है, गुस्सा। अच्छा, छठवें में ऊपर से नीचे भरना है R E L E N S E, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये, रिलीज, है ना, क्या हो जाएगा, रिलीज। रिलीज, रिलीज मतलब होता है छोड़ देना, है ना। तो अगला क्या है देखिए, ऑर्नामेंट्स। ऑर्नामेंट्स पांचवें में बाएँ से दाएँ भरना है, तो इसका मतलब होता है आभूषण, ओके। और थर्ड में तो आपका एंगर हो ही गया है, और जो आपका बीच वाला क्या बचा था, ये बचा था आपका पहला, है ना, E X H A U S E D, excused, है ना। तो आप इसको इस तरह से भर सकते हैं। आइए बच्चों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, प्रोजेक्ट नंबर 2। तो प्रोजेक्ट नंबर 2 में आपसे कहा गया है कि read the, read any 2 lesson of your text book, अपने भी किसी भी बुक के कम से कम 2 लेसन को पढ़ें, and choose 5 nouns and 5 adjective, write in them table below. तो 5 जो है आपको नाउन, नाउन क्या होता है आपको पता होना चाहिए। Noun is the name of person, place and things, मतलब कि किसी भी संग, वस्तु, व्यक्ति, स्थान के नाम को नाउन कहते हैं। एडजेक्टिव मतलब जो नाउन एंड प्रोनाउन यानी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं कि वो किस, उसके गुण, रंग, दोष, है ना, अच्छाई बुराई, ये सब जो है एडजेक्टिव होते हैं, ठीक है। तो जैसे आप कोई भी 2 लेसन पढ़ लें, उसमें से नाउन यानी किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान का नाम भरें और एडजेक्टिव भरें, ठीक है, यानी विशेषताएं भरें उनकी, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए नाउन में आप नाउन जो है, नाउन में आप इस प्रकार से भर सकते हैं। देखिए नाउन क्या हो जाएगा, इधर आप भर दें वुड कटर, देखो एक भरा हुआ है, बाकी आप state, airport, tree, wood cutter और रेन, तो ये जो है आप यहाँ फिल कर दें, ठीक है। और इसके बाद एडजेक्टिव जो होते हैं, विशेषताएं, उनको आप यहाँ टिक कर दें। जैसे कि इधर है सिली, ठीक है, डेड, सिली मतलब होता है थोड़ा मूर्ख, है ना, डेड मतलब मरा हुआ, ठीक है, डेड। यहाँ और क्या हो जाएगा, लॉन्डी एलियन, है ना, ब्लैंक, ब्लैकेस्ट, ब्लैक नाइट और जॉगी, तो इसको आप यहाँ भर दें, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। आइए बच्चों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या है, pick the odd word and विषम, विषम शब्द देखिए थर्ड में क्या दिया गया है कि विषम, पिक आउट बर्ड आउट, यानी विषम शब्द को छांटिए। जैसे कि इधर देखो, इधर क्या है, मून, अर्थ, रॉकेट और सन। देखो बच्चों, मून, अर्थ और सन, यह एक प्लेनेट और मतलब स्टार सिस्टम का भाग ही है, लेकिन रॉकेट जो है एक मैन मेड होता है, ठीक है। बाकी सब जो है नेचुरल है, रॉकेट जो है एक मैन मेड है, यानी मानव के द्वारा बनाया गया, इसलिए इसमें रॉकेट जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्या है, नैप, स्लीप, एबॉक और सीस्टा, तो इधर हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। Glow, dark, shine and illumination, तो इधर सही हो जाएगा डार्क, है ना, डार्क। बाकी सब आप शाइनिंग हैं, है ना, चमकदार हैं, डार्क जो है चमकदार नहीं होता है। इवनिंग, वीक, आफ्टरनून, मॉर्निंग, देखो ये सब पहर हैं, ठीक है, दिन के। वीक जो है एक लंबा पीरियड है दिनों का, ओके। वीक जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। Leaves, flower, fields and tree, देखो इसमें आ जाएगा फील्ड, फील्ड मतलब होती है मैदान, ठीक है, ठीक है बच्चों, इसमें हो जाएगा फील्ड। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या कहा गया है, solve the this puzzle with the help of clue. आपको क्लू कुछ दिए गए हैं, उनकी सहायता से आपको जो पजल दिया गया है उस पजल को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से। देखिए बच्चों, ये आपका एक पजल है, ठीक है, ये आपका पजल है, ठीक है, वर्ग पहेली जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, उनको इन क्लू जो नीचे आपको क्लू दिए गए हैं इन्हीं की सहायता से आप इसको सॉल्व करना है, ठीक है। जैसे कि यार देखिए आपका क्लू क्या दिया गया है, द प्लूरल ऑफ मॉस्क्यूटो, मतलब मॉस्क्यूटो मतलब मच्छर का बहुवचन, द प्लूरल ऑफ लाउज, यानी लाउज मतलब होता है जूं, जो बालों में रहती है ना जुआं, है ना, plural of echo, plural of calf, calf मतलब होता है बछड़ा, यानी काफ काफ काफ्स, ठीक है। The plural of city, the singular of geese. तो इस तरह से इनके एक वचन और बहुवचन को आपको ऊपर वाली जो वर्ग पहेली है उसमें भरना है, ठीक है। तो इस वर्ग पहेली को आप इस तरह से भर सकते हैं, जैसे कि पहले वाले में क्या दिया गया है, मॉस्क्यूटोस, ठीक है, एस लगाना है। दूसरा वाला कहाँ है, बाएं से दाएं, ये है आपका L I C E lice, louse का हो जाएगा लाइस। तीसरे में क्या दिया गया है, इको का इकोस, जो तीसरा वाला है। फोर्थ में आप भर सकते हैं टूथ का टीथ, ठीक है। अच्छा, पांचवें में आप भर सकते हैं माउस, ठीक है, माइस का माउस। छठवें में क्या है आपका, जो भी आपको डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, तो मैं इसको कोशिश करूंगा सॉल्व करने की आपको, है ना। इधर क्या है, C A L V E S, calves, ठीक है। और इस तरह से आपका जो और बचा हुआ है टेंथ रूफ्स, है ना, रूफ का क्या हो जाएगा, रूफ्स, ठीक है। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे क्या कहा गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कहा गया है the underlined word phrase have been incorrectly used in the following sentences, replace them with the correct word phrase from the uh, lesson. मतलब जो आपके गलत शब्दों का प्रयोग कर लिया गया है, है ना, तो आपको उस शब्द को हटाकर सही शब्द का यूज करना है। तो आइए हम देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। तो देखिए बच्चों पहला हम देखते हैं, तो देखो पहले में क्या है, देखो पहले में आपसे कहा गया है when the put first morsel of the food in the mouth, जैसे ही हम पहला कोर मुंह में रखते हैं, the pupil begin to on the spur of asking water again water, ठीक है बच्चों। जैसे ही देखो तो इसका सही आंसर क्या है, इधर आपका स्पोर हो गया, ठीक है, तो इसको बनना है आपको पेंट एंड रेस्प, मतलब चटपटा खाना, जैसे मुंह में रखते हैं तो हम वाटर वाटर मतलब चलाते पानी पानी, ठीक है। अगला क्या है वी, तो इसको देखो इसको रिप्लेस करके एस पी यू आर है ना, इसको अलग हटा के आपको है ना ऑन the spur को पेंट एंड रेस्प, ठीक है। अगला क्या है we D made in prominent surrounding, तो इसका सराउंड प्रोमिनेंट का हो जाएगा बच्चों क्या, एम्बेरसमेंट, ठीक है। तो इसको आप जो वर्कशीट है आपकी जो मिलेगी आपको उसको इस तरह से रिप्लेस करना है। अगला है Raja Varma drew image of portrait of men and women from Puranas, ठीक है। तो इसको क्या है, पोर्ट्रेट की जगह आपको भरना है प्रोमिनेंट, ठीक है। अगला क्या हो जाएगा, he played a sumptuous part in campaign, तो इसको भरना है आपको पैट्रोनेज, ठीक है। अगला है pent and rasp, pent and rasp का मतलब I found him up pent and rasp the moment, तो इसको भरना है आपको ऑन the spot, ठीक है। अगला है जो छठवां कि embarrassment of an art comes mostly from business and private individuals when his patronage and ready, तो इसको भरना है आपको देखो क्या, इसको एम्बेरसमेंट को आपको भरना है ये वाला छठवां का, और जो पार्ट्रोज लिखा है आपको उसको भरना है पोर्ट्रेट, ठीक है। तो इस तरह से आप इन जो फ्रेजेस हैं इनको आप चेंज कर सकते हैं, जो गलत शब्द दे दिए गए हैं उनको आप सही कर सकते हैं। ओके बच्चों, इसको यदि आप देखना चाहते हैं बुक में तो मैं आपको बताऊं जो आपकी बुक है कौन सी, जैसे को तैसा, ठीक है, मेजर फॉर मेजर, जैसे जो राजा वर्मा है वो पोर्ट्रेट राजा किंग कृष्णदेव राय की जो पिक्चर बनाता है वो वाला, ठीक है, बीरबल वाला, तेनालीराम वाला जो भी है मुझे पता नहीं है, इस तरह से उसको आप देख सकते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कहा गया है make the compound word and the compound मतलब उसको ज्वाइंट करना है, संयुक्त शब्द आपको लिखना है। जैसे इधर लिखा है, जैसे मान लीजिए अभी अब मैं आपको बताता हूँ किस तरह से करना है। तो देखिए बच्चों आप इसको इस तरह से कर सकते हैं, जैसे कि देखो land plus slide, land slide मतलब होता है ज़मीन का खिसकना, इसको आप दोनों को ज्वाइंट करके लिख सकते हैं लैंड स्लाइड, ठीक है। फायरवुड, तो फायरवुड को आप लिख सकते हैं ये वाला। चाइल्डहुड बचपन, इसको चाइल्डहुड, ठीक है। वुड कटर यानी लकड़हारा, वुड काटने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सातवां, choose the correct option with and write any two, सही विकल्प चुन। दो इसमें से कोई भी दो जो है आपको चुनकर आपको लिखना है, मतलब कि जो क्वेश्चन आपको कितने दिए गए हैं, एक दो तीन, ठीक है। तो इसमें से कोई दो आपको, इसमें चार ऑप्शन है ना, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, टाइगर आर फाउंड इन, तो चार ऑप्शन में से एक चूज करके आपको नीचे लिख देना। जैसे कि देखिए बच्चों इधर लिखा हुआ है क्या, देखिए the tiger are found in, तो कहाँ पाया जाता है टाइगर इन बाग, तो फॉरेस्ट में, तो बिल्कुल क्लियर है, फॉरेस्ट ही तो आएगा, ठीक है। अगला है opposite word of good, good का अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा, बैड हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या समझने वाली बात है, कान्हा किसली सिचुएटेड इन मध्य प्रदेश, कान्हा किसली जो मंडला डिस्ट्रिक्ट में है राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क, वो कहाँ है, मध्य प्रदेश में, ओके। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन है कि the comparative degree of the big, तो दो कम पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री है ना, आप जानते होंगे। तो बिग की कंपैरेटिव डिग्री होगी बिगर, ठीक है। और अगर मैं पूछूं सुपरलेटिव डिग्री तो उसको आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है बिग की, ठीक है। तो बिगर जो है इधर आपका सही आंसर हो जाएगा। टोटल आंसर जो है पहले में फॉरेस्ट, दूसरे में बेड, मध्य प्रदेश और बिगर, ये चार आंसर जो है आपको दिए गए हैं। नीचे कहा गया है मैच द राइमिंग वर्ड, समान ध्वनि वाले शब्दों की जोड़ी मिलाएं। तो भैया राइमिंग वर्ड आप जानते हैं क्या होता है, जैसे कि नेट मेट, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी बना दें, लेकिन उनका कोई मतलब निकलना चाहिए। जैसे कि यदि मैं कहूँ आपसे साइन, साइन मतलब चमकदार, ओके। अगर मैं कहूँ फाइन तो फाइन मतलब अच्छे से, बढ़िया, मज़ेदार, ठीक है, ठीक है, इस तरह से। ट्री, ट्री मतलब पेड़, है ना। फ्री, फ्री मतलब आज़ाद, ठीक है। तो इस तरह से ये होते हैं राइमिंग वर्ड, मतलब तुकबंदी वाले शब्द। तो आप इधर है साइन, साइन का मिला देंगे आप किससे, फाइन से, ठीक है। कार का मिला देंगे फर, लेटर का बेटर और रन का फन। तो इस तरह से आप इनको मिला दें। यहाँ पर आंसर दिया गया है, उसको देखकर आप आसानी से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको क्या दिया गया है, देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे दिया गया है read the passage carefully and write answer. गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को पढ़ के इसके आपको आंसर देना है। तो पहले मैं आपको गद्यांश का आंसर बता दूं। देखिए बच्चों, tiger are found in Indian India and most of countries of South East Asia. जो बाघ होते हैं वो भारत में पाए जाते हैं और ज़्यादा और भी जो मुख्य जो बाघ होते हैं वो कहाँ, साउथ ईस्ट एशिया, मतलब कि साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्वी एशिया में। They live in forest and grassy plains, मतलब वो जंगल में घनी जहाँ घासें होती हैं वहाँ रहते हैं।
Where there are lots of other animals for them to hunt for food, वहाँ पर बहुत सारे और जानवर भी रहते हैं जो उनका शिकार, मतलब जो जिनका बाघ शिकार करता है उनको खाता है, ठीक है। If you see in a tiger in zoo, है ना, you may think its skin is brightly coloured and easily seen, but in the jungle and grassland where it's lives a tiger is hard to see. आप जू में देखते हैं कि आपको आसानी से उसकी जो कलर और जो उसकी शाइनिंग होती है शरीर की, उससे आप आसानी से उसको देख सकते हैं, लेकिन जंगलों में उसको देख पाना मुश्किल होता है क्योंकि वो है ना चालाकी से शिकार करता है। It has longer sharp teeth which is used for catching animal. उसके जो लॉन्गर यानी लंबे टीथ होते हैं, ठीक है, दांत होते हैं जो उसको पकड़ने में सहायता करते हैं शिकार को। A tiger chief food is deer, है ना, chief food is deer, pigs. उसका जो खाना होता है, है ना, तो वो क्या होता है, डियर यानी हिरण का, पिग, ठीक है, मंकीज एंड अदर एनिमल्स, इनको वो जो है खाता है। तो देखो आप समझ गए ना। अब जैसे कि यदि आपसे पूछा गया है question number one, question number one आपसे कहा गया है, देखिए बच्चों, टाइगर आर फाउंड इन, कहाँ पाया जाता है, तो टाइगर आर फाउंड इन कहाँ पाया जाता है, तो वो पाया जाता है India, India and South Asia, इसको आपको आंसर में लिखना है, ठीक है, पहले का। अगला है वेयर do tiger live, कहाँ रहता है, फॉरेस्ट एंड ग्रीन प्लेन्स, ठीक है, आप जंगल में रहता है। What is the chief food of tiger, तो आपको करना है deer, pigs and monkeys and other animals, तो ये आपको कंप्लीट हो जाएगा। Choose the opposite word of the following words from the passage, आपको इस पैसेज को पढ़ के फोर्थ में आपको इसके अपोजिट वर्ड भरना है। तो देखो बच्चों, वीक का अपोजिट भरेंगे आप स्ट्रॉन्ग, इसको आप भर देंगे स्ट्रॉन्ग, ठीक है, स्ट्रॉन्ग, ठीक है। इजी का भर देंगे आप tough, T O U G H, ठीक है, टफ। तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर देंगे। अब लास्ट क्वेश्चन है do as direct, निर्दिष्ट के अनुसार आपको सॉल्व। तो do as direct में आपको पहला क्वेश्चन दिया गया है, देखिए use the correct degree of the adjective given in bracket. तो डिग्री मैंने आपको बताया है positive, super, comparative and superlative, ठीक है। कोई भी विशेषता, विशेषताओं की होती है डिग्री, ध्यान रखना, जैसे कि अच्छा, बहुत अच्छा, उससे अच्छा, इस तरह से, ठीक है। जैसे कहा गया है he is than his friend, जब भी देन आ जाए ना, तो देन आ जाए तो उसमें आपकी कंपेरेटिव डिग्री ही भरी जाएगी। तो आप लिखेंगे he is taller than his friend, तो इसका आंसर हो जाएगा जी वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है use the correct article. Article मतलब ए एन द का प्रयोग जो हम करते हैं ना उसमें, तो देखो इसमें आपको क्या बनना है, आर्टिकल में आपको भरना है। देखिए बच्चों इसमें क्वेश्चन क्या है दिए, this is, this is very useful book, ठीक है। तो दिस इज ए, ए भरते हैं, देखो एन भरते हैं जब हम कॉन्सोनेंट का, सॉरी कॉन्सोनेंट नहीं, वोवेल का मुँह से उच्चारण करते हैं तो उसके आगे एन भरा जाता है, लेकिन इधर बुक है वेरी है तो वेरी में हम ए भरेंगे, तो इधर आप ए भर सकते हैं, उसको आप आंसर लिखेंगे this is a very useful book, ठीक है। तो इसका आंसर आप यही लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सी। तो question number, question number C जो आपसे कहा गया है, write the opposite of the underline, रेखांकित शब्द का विलोम लिखिए। तो लाइट का लाइट वेट है ना, लाइट तो इसका हो जाएगा हाई हैवी वेट। लाइट मतलब होता है हल्का, हैवी मतलब भारी, ठीक है। तो इधर भर देंगे आप H E A V Y heavy, ठीक है। आई होप कि आपको पूरी वीडियो में प्रति क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। राइट द प्लूरल, प्लूरल मतलब बहुवचन, तो रेट का हो जाएगा रेट्स, ठीक है, आर ए टी एस, ये आपको दिख रहा है इधर, ठीक है। और काफ का हो जाएगा काफ्स, तो इधर बनेंगे C A L V E S calves, ठीक है। इस तरह से आप डी क्वेश्चन भी सॉल्व कर दें। तो बच्चों इस तरह से ये वीडियो होती है कंप्लीट। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। MP Board की तमाम जानकारियों और उसके सॉल्यूशन के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी बच्चों। टेक केयर, बाय बाय।